2011 में रिलीज्ड मराठी फिल्म माला आई वहाईची को नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया था। रिव्यू करेंगे मिमी का ट्रेलर। तो तीन मिनट के इस ट्रेलर को तीन भाग में डिवाइड करते हैं, कॉमेडी, इमोशनल, कॉमेडी। फिल्म के पोस्टर पर जब Pankaj Tripathi बड़े आकार में विराजमान हो तो समझो कि फिल्म में भी उनके कैरेक्टर का आकार बड़ा ही होगा। ट्रेलर की शुरुआत में ही कार में बज रहा गाना तेरी उंगली पकड़ के चला को अपने वॉइस ओवर से उसका बैंड बजाते हुए Pankaj Tripathi नजर आते हैं। तो उस सीन को देखकर मुझे उन्हीं के फिल्म लूडो का वो सीन याद आता है जहां वो टेम्पो में बैठकर गाते हैं ओ बेटा जी। खैर, ट्रेलर से ऐसा प्रतीत होता है कि वो एक गाइड या स्टेट एजेंट की भूमिका में हो सकते हैं, क्योंकि दृश्य राजस्थान के लग रहे हैं जहां वो कृति सेनन को अंग्रेज के बच्चे की मां बनने के लिए कहते हैं। अब बाहर से आए फॉरेनर्स का पाला गाइड से पड़ता है या कभी कभार स्टेट एजेंट या टूर एंड ट्रेवल्स वाले से। तो उन अंग्रेजों ने इस बारे में उस गाइड से बात की होगी और उसने अपने यहां के एक लोकल लड़की से इस बारे में बात की, ऑब्वियसली जिसे वो जानते होंगे। तो ट्रेलर के पहले पार्ट में Pankaj Tripathi छाए रहे, उनके कुछ Funny सीन्स ट्रेलर में देखने को मिलते हैं और जैसे कि वो ना केवल बोलकर कॉमेडी करते हैं बल्कि बिना ज्यादा एक्सप्रेशंस के भी वो अच्छी कॉमेडी के लिए जाने जाते हैं। तो उनकी वो कलाकारी इस ट्रेलर के पहले पार्ट में भी देखने को मिलती है। सेकंड पार्ट यानी ट्रेलर के मिडिल में आ जाते हैं इमोशन, जहां अंग्रेज फैमिली अब बच्चा लेने से मना कर देती है और कृति सेनन बच्चे को पैदा करना ही चाहती है। तो थोड़े इमोशनल सीन्स ट्रेलर को आगे बढ़ाते हैं और मुझे लगा था कि इमोशनल सीन्स पर ही ट्रेलर खत्म होगा, लेकिन कृति सेनन, Pankaj Tripathi, मनोज पावा, ये वो टीम है जिन्होंने पहले भी मिलकर खूब धमाल मचाया है। तो इसलिए ये ट्रेलर जो कॉमेडी की पटरी से उतरकर इमोशनल पटरी पर चला गया था, वो इस टीम के पुराने ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए वापस कॉमेडी ट्रैक पर लौट आता है। और अगेन ट्रेलर के मिडिल में जो Pankaj Tripathi के एक आध सीन कम हो गए थे, उन्हें वापस ट्रेलर के पालनहार के रूप में लाया जाता है। कहने का मतलब है कि अब इस तरह की प्योर कॉमर्शियल फिल्में भी Pankaj Tripathi जैसे उन एक्टर्स के कंधों पर रखकर चलाई जा रही है जिन्होंने अपनी शुरुआती दिनों में एक-एक मिनट के शॉट्स देकर फिल्मों में एंट्री की थी। ये बहुत अच्छी बात है उन सभी स्ट्रगलिंग एक्टर्स के लिए भी जो स्ट्रगल करके थक चुके हैं, जिनका हौसला समाप्त होने लगा है। उन्हें यह बात समझनी चाहिए कि मेहनत का फल देर सवेर सही लेकिन मिलता जरूर है। कृति सेनन, जिन्हें आज इंडस्ट्री की टॉप की एक्ट्रेस में गिना जाता है, उन्हें भी दरकिनार कर यह पूरा ट्रेलर और शायद फिल्म भी Pankaj Tripathi को फोकस में करके लिखा गया है। ट्रेलर में पूरी कहानी बहुत अच्छे से रिवील कर दी गई है और यह कहानी अडेप्टेड है 2011 की national award winning Marathi film Mala Aai Vhaychi से। उस कहानी में सेम यही सिचुएशन थी, लेकिन वो ड्रामा इमोशनल फिल्म थी जहां सरोगेसी के लिए तैयार उस लड़की को फॉरेनर्स तब बच्चा लेने से मना कर देते हैं जब डॉक्टर उन्हें कहती है बच्चे के साथ कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं, बच्चा शायद पूरी तरह से स्वस्थ पैदा ना हो सके। और फिर वो मराठी महिला उस बच्चे को जन्म देती है, बच्चा 5-6 साल का भी होता है और फिर वापस वो फॉरेनर्स उस बच्चे को लेने के लिए डिमांड करते हैं। कुछ ऐसा था जैसा Bollywood की अक्षय कुमार वाली फिल्म जानवर। वो मराठी फिल्म एक प्योर ड्रामा फिल्म थी, लेकिन मिमी में इसे चेंज करके एक कॉमेडी रूप में प्रस्तुत किया जा रहा है। यहां फिल्म के मेल लीड में खुद Pankaj Tripathi हैं, तो हो सकता है हैप्पी एंडिंग में वही कृति का प्यार भी निकले। अच्छा है कि टिपिकल हीरो हीरोइन वाली फिल्म से आगे बढ़ के अब किरदारों को इस प्रकार से पेश किया जा रहा है, या यूं कहिए कि इस तरह के रोल्स में अब टैलेंट को लिया जा रहा है, हीरो को नहीं। फिल्म में ए आर रहमान का म्यूजिक है तो ये फिल्म के लिए अगेन एक प्लस पॉइंट हो सकती है। और बीच में एक सैड सॉन्ग उनके स्टाइल में सुनाई भी देता है, जहां वो सिंगर्स की नॉर्मल आवाज को धीरे-धीरे इको में बदल देते हैं। सरोगेसी पर आजकल कई फिल्में बन रही हैं। अभी हाल ही में अक्षय कुमार की फिल्म गुड न्यूज भी इसी सब्जेक्ट पर बेस्ड थी। पूरी फिल्म की शूटिंग राजस्थान के चूरू में हुई है और यह कहानी यानी मराठी फिल्म को मिम्मी फिल्म से पहले 2013 में तेलुगु भाषा में भी बनाया गया था, जिसका नाम था welcome Obama. Producer Dinesh Vijan, director Laxman Utekar और Pankaj Tripathi इससे पहले हिट फिल्म स्त्री का हिस्सा रह चुके हैं, तो उम्मीद की जा सकती है कि यह भी एक अच्छी फिल्म होगी। फिल्म में कृति सेनन और Pankaj Tripathi के अलावा साई तम्हनकर, मनोज पावा और सुप्रिया पाठक जैसे कुछ बेहद टैलेंटेड एक्टर्स शामिल हैं। फिल्म की शूटिंग 2019 में शुरू हुई थी और फिर बाकी बहुत सारी फिल्मों की तरह यह फिल्म भी एक साल तक थिएटर में आने को तरसती रही, लेकिन कोरोना ने साफ कह दिया था कि जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं। आखिर अब फिल्म मेकर्स ने भी दूसरा रास्ता खोज निकाला फिल्म को रिलीज करने का, यानी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर, और 30 जुलाई को फाइनली यह फिल्म नेटफ्लिक्स के साथ साथ जियो टीवी पर भी रिलीज की जाएगी। बाकी फिल्म में क्या अच्छा है क्या बुरा होगा, इस पर चर्चा हम फिल्म रिलीज के बाद करेंगे। Have a nice day.